सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। कक्षा छः से लेकर आठ तक की जो एस सी ई आर टी की बुक है, जो कि आपका UPTET का है, जहाँ से पेपर बनता है, उसको हम कंप्लीट दो वीडियो में प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने आधी बुक देखी थी, यदि पहला पार्ट आपने नहीं देखा है, साइड में आई बटन में आपको लिंक में मिल जाएगा। अब हम देखेंगे उसका सेकेंड पार्ट और इस पार्ट में आपकी कंप्लीट बुक जो है वो हो जाएगी। तो हमारा स्टार्ट है पारिस्थितिक तंत्र से। पारिस्थितिक तंत्र की बात करें तो पारिस्थितिक जो है तंत्र है या इसका जो अध्ययन है वो पारिस्थितिक इकोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। और इसके अलावा सजीव और निर्जीव घटक मिलकर एक तंत्र बनाते हैं, इसी को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं और इसी को हम इको सिस्टम कहते हैं। ध्यान रखिएगा, इकोसिस्टम और इकोलॉजी ये थोड़े से अलग-अलग वर्ड हैं। पारिस्थितिकी की बात की जाए तो इकोलॉजी और पारिस्थितिक तंत्र की बात की जाए तो इकोसिस्टम। अगला पेज देखते हैं सजीव घटक, यानी कि पारिस्थितिक जो तंत्र है वो जलीय हो अथवा स्थलीय, इसकी संरचना जो है वो दो घटकों से मिलकर बनती है, एक आपका सजीव घटक, एक आपका निर्जीव घटक। सजीव घटक की बात करें तो उसमें आपका कौन-कौन आता है, सबसे पहला आता है उत्पादक। टोटल तीन श्रेणियाँ आती हैं। इन उत्पादकों को ही हम क्या कहते हैं, स्वपोषी। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अपना जो भोजन है वो स्वयं बनाते हैं। दूसरे की बात करते हैं, दूसरा है आपका उपभोक्ता। इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं परपोषी। और क्यों कहते हैं? क्योंकि जो जीव भोजन के लिए प्रत्यक्ष अथवा कह सकते हैं अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादक अर्थात हरे पौधों पर निर्भर कहते हैं, उन्हीं को हम परपोषी कहते हैं। तो उपभोक्ता आपके परपोषी हो जाएंगे। और इस उपभोक्ता को भी जो है वो तीन भागों में बांटा गया है। पहला है आपका प्राथमिक चरण उपभोक्ता, दूसरा है आपका द्वितीय चरण उपभोक्ता और तीसरा है आपका तृतीय चरण उपभोक्ता। इनको समझते हैं। तो जो शाकाहारी जंतु होते हैं उन्हें हम रखते हैं प्रथम चरण उपभोक्ता में, जैसे कि मनुष्य, गाय, बकरी, हिरण, खरगोश आदि सभी पेड़ पौधों पर निर्भर होते हैं। इन्हें हम क्या करते हैं, प्रथम चरण उपभोक्ता में रखते हैं। द्वितीय चरण उपभोक्ता जो कि शाकाहारी जो जंतु उनको भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं मांसाहारी, तो वो आपके आते हैं द्वितीय चरण उपभोक्ता में, जैसे कि शेर, चीता, भेड़िया आदि, बकरी, हिरण, खरगोश, इन सब का शिकार करते हैं। तो ये जो आपके देख रहे हैं शेर, चीता, भेड़िया, ये सभी जो है आपके आ जाएंगे द्वितीय चरण उपभोक्ता में। तृतीय चरण उपभोक्ता की बात करें तो ये जो है जो द्वितीय चरण उपभोक्ता उनको खाते हैं, तो इन्हें हम कह सकते हैं सर्वाहारी में। लिखा हुआ है कि द्वितीय चरण के उपभोक्ता अर्थात शेर, चीता आदि को मृत अवस्था में भोजन के रूप में ग्रहण करने वाले जीव तृतीय के उपभोक्ता या अपमार्जक भी जो है वो कहलाते हैं। जैसे कि गिद्ध, बाज, चील तथा कौवा, ये सभी मृत जानवरों को खाते हैं। देखिए, आपने काफ़ी जगह ऐसा भी पढ़ा होगा कि जो पहले वाले हैं उनको दूसरे खाते हैं, दूसरे वालों को तीसरे खाते हैं और तीसरे वालों को आप सर्वाहारी में रखते हैं। परंतु जो चीज़ आपका एस सी ई आर टी में दे रखा है यही आपका जो है वो मान्य होगा, इसलिए जो यहाँ पर लिखा है वो आपका गलत नहीं होगा। तो इस चीज़ में कंफ्यूज ना होइएगा। यहाँ पर तृतीय चरण उपभोक्ता में जो है वो अपमार्जक जो है वो दे रखे हैं। तो अपमार्जक में आपका गिद्ध, बाज, चील तथा कौवा ये सभी जो है वो आ जाएंगे।
और दूसरे वाले चरण में आपका यानी कि द्वितीय चरण जो है उसमें शेर, चीता, भेड़िया ये सभी आ जाएंगे। अब बात करते हैं तीसरे की अपघटक, क्योंकि सबसे पहला जो है आपका क्या था, उत्पादक, दूसरा आपका क्या था, उपभोक्ता, और तीसरे नंबर पर आपका आ रहा है अपघटक। अपघटक की बात करें तो अपघटक उन्हें कहते हैं जो कि आप कह सकते हैं प्रकृति में जो जीव होते हैं जो कि मृत जीवधारी और जो सड़ी गली जो वस्तुएं हैं उनको खाकर पोषण प्राप्त करते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया और कवक, और इन्हीं को हम मृतपोषी भी जो है वो कहते हैं। मृत शरीर से पोषण लेने वालों को हम मृतपोषी भी कहते हैं। तो ये जो इसके उदाहरण हैं ये अवश्य ध्यान रखिएगा, प्रश्न सबसे ज़्यादा आपके यहीं से पूछे जाते हैं। आपसे पूछ लिया जाएगा इसमें से कौन सा प्रथम चरण का उपभोक्ता है या द्वितीय चरण का या तृतीय चरण का, तो ये चीज़ ध्यान अवश्य रखिएगा। और मैं फिर से कह रहा हूँ यहाँ पर कंफ्यूज ना होइएगा, शेर चीता काफ़ी जगह आपको तृतीय चरण में ही लिखा देखने को मिलता है, परंतु साफ साफ UPTET का जब स्टार्टिंग में नोटिफिकेशन आया था उन्होंने कहा था कि जो परिषदीय विद्यालय की पुस्तकें हैं उनमें जो दिया गया है वही जो है आपका मान्य होगा। इसीलिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूजन अगर कहीं हो तो यहाँ से क्लियर अपना जो है वो कंफ्यूजन कर सकें। अब बात करते हैं दूसरा निर्जीव घटक। सबसे पहले हमने सजीव घटक देखा, तो पर्यावरण के जो निर्जीव घटक हैं उसके अंतर्गत स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल आते हैं, और ये सभी हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं, प्रकृति से। निर्जीव जो घटक है उनके कारण ही सजीवों का विकास बेहतर तरीके से हो पाता है, और किसी भी निर्जीव घटक के अधिक या कम होने से क्या होता है, जो पारिस्थितिक तंत्र है वो असंतुलित भी जो है वो हो जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं चलिए आगे, अब है आहार श्रृंखला। आहार श्रृंखला हम कहते हैं फूड चेन को। तो किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में जो जीव जंतु होते हैं उनके भोजन से संबंधित कड़ी या श्रृंखला को ही हम आहार श्रृंखला कहते हैं। अब आहार श्रृंखला में कहें तो एक सिरे पर उत्पादक और दूसरे सिरे पर सर्वोच्च उपभोक्ता होता है। यहाँ पर देखिए चित्र भी दे रखा है, मैं आपको दिखा दूं जिस प्रकार यहाँ पर दे रखा है, आप देख सकते हैं कि वन है, यहाँ पर जल है, और इस टाइप से जो है वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कि यहाँ पर जैसे घास देख रहे हैं, घास को टिड्डा खा रहा है, टिड्डे को मेढक खा रहा है, मेढक को सांप खा रहा है, और सांप को जो है वो गिद्ध। तो ये एक कह सकते हैं श्रृंखला है, इसी को हम आहार श्रृंखला कहते हैं। और इसी से मिलता जुलता एक और होता है, वो होता है आपका आहार जाल, जिसे हम कहते हैं फूड वेब, इंग्लिश में यहाँ पर लिखा हुआ है। तो जब प्रत्येक पारिस्थितिक तंत्र में जो अनेक आहार श्रृंखलाएँ होती हैं और ये कई स्थानों पर एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं, तो आहार श्रृंखलाओं के कई स्थानों पर जुड़े होने के कारण पोषण संबंध एक रेखा में ना होकर कह सकते हैं एक जाल की तरह जब उलझ जाए तो उसे हम आहार जाल या इसी को हम खाद्य जाल भी जो है वो कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा यही दोनों में डिफरेंस है। और एक चीज़ ध्यान अवश्य रखिएगा, इसी चीज़ में पूछी जाती है कि जो ऊर्जा है उसका ट्रांसफ़र का नियम जो लिंडमैन ने दस परसेंट का दिया था कि ऊर्जा जो स्थानांतरण है अगले वाले चरण में, उसमें दस परसेंट जो ऊर्जा होती है केवल और केवल जो है वो दस ही प्रतिशत जो है वो ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। चलिए बात करते हैं अब आगे।
अब बात करते हैं ऊर्जा का प्रवाह के बारे में। तो किसी भी पारिस्थितिक तंत्र के लिए निरंतर जो ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ऊर्जा का जो स्रोत है वो क्या है, सूर्य। यहाँ से प्रश्न आपका बार बार पूछा गया है, मैंने आपको बताया था सरल है पर काफ़ी बार सरल चीज़ें भी गलत हो जाती हैं। तो यहाँ पर आप चित्र में भी देख सकते हैं, अपघटक, उपभोक्ता, सारी चीज़ें जो है वो दी हुई हैं। बात करते हैं अब आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की। पहला है कि सौर ऊर्जा जो है बहुत कम मात्रा में ही पृथ्वी का जो पारिस्थितिक तंत्र है उसको प्राप्त हो रही है। रीज़न क्या है कि बहुत सी ऊर्जा जो है वो विकिरण आदि के माध्यम से नष्ट हो जाती है सूर्य से प्राप्त ऊर्जा, और यही जो है पृथ्वी पर हो रहे प्रदूषण का दुष्परिणाम भी होती है। अगला है प्रकाश ऊर्जा का मात्र एक से पाँच परसेंट भागी हरे पौधों द्वारा संचित जो रासायनिक ऊर्जा है उसमें परिवर्तित हो पाता है, और ये वृक्षों की लगातार घटती संख्या का भी परिणाम है। तो ये एक से पाँच परसेंट डाटा जो है वो याद रखिएगा। तीसरा पॉइंट है कि उत्पादक तथा उपभोक्ता स्तर पर ऊर्जा की जो मात्रा है वो निरंतर कम हो रही है, और ये वृक्षों तथा कुछ जीव जंतुओं की कम होती संख्या के कारण भी जो है वो होता है। अब बात कर लेते हैं कुछ मरुस्थलीय क्षेत्र की, उसमें जंतु जो पौधे हैं और जो उनकी विशेषताएं हैं। तो सबसे पहला अत्यधिक गर्मी, पानी की कमी और रेत का मैदान। तो वहाँ पर कौन से जंतु या पौधों में आ जाएंगे? तो ऊँट, नागफनी, बबूल और घृत कुमारी। जहाँ पर नागफनी ये सभी आपके पौधे में हैं और ऊँट जो है वो जीव जंतुओं में आ जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कुछ विशेषताओं की इन्हीं मरुस्थलीय क्षेत्र के बारे में जो लिखा हुआ है कि ऊँट के गद्दीदार पैर होते हैं जो कि रेत में चलने के लिए सहायता करते हैं, और कुबड़ में वसा के रूप में जो संचित भोजन है और जो पानी है वो विषम परिस्थितियों में काम आता है। दूसरा पॉइंट है कि जो नागफनी उनकी पत्तियां वाष्पोत्सर्जन द्वारा जो पानी के ह्रास है यानी कि जो कमी है उसको जो है वो रोकने के लिए कांटों के रूप में जो है वो परिवर्तित हो जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा जो नागफनी की पत्तियां हैं वो कांटों के रूप में जो है वो परिवर्तित हो जाती हैं और जड़ें पानी की तलाश में गहराई तक जो है वो चली जाती हैं। तना जो है इनका चपटा और गूदेदार भी जो है वो होता है, जो कि भोजन बनाने और एकत्रित करने का कार्य करता है। अब बात कर लेते हैं जो जलीय क्षेत्र है उनकी बात करते हैं, जहाँ पर जल की अधिकता होती है। तो इसमें मछली, मेढक, कमल, जलकुंभी, सिंगाड़ा ये सभी जो है वो पौधे और जंतु दोनों में ही आ जाएंगे। यहाँ की विशेषताएं, मछली का शरीर धारा रेखित होता है जो तैरने में जो है वो सहायता करता है और श्वसन हेतु गलफड़े पाए जाते हैं। मेढक की बात करें तो उसके पैरों की अंगुलियों के बीच झिल्ली या पाद जाल भी जो है वो होता है, और ये जाल जो है वो मेढक को जल में तैरने में पतवार की तरह जो है वो सहायता करता है। तीसरा पॉइंट है जलीय पौधों का तना लंबा, हल्का और मुलायम होता है। देखिए विशेषताओं से प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए एक एक लाइन को ध्यान से समझते हुए चलिएगा। ऊपर रेगिस्तान बात की जा रही थी जो इलाके हैं, यहाँ पर जलीय, तो जलीय जो पौधे हैं उनका तना लंबा, हल्का और मुलायम होता है। तने के अंदर जो है वो वायु कोष्ठ भी जो है वो पाए जाते हैं, जो इसे तैरने में सहायता भी करते हैं। पत्तियाँ जो हैं वो चिकनी, चपटी व हरी होती हैं और चिकनी पत्तियाँ जो हैं पौधों को पानी में सड़ने से भी बचाती हैं और उसके साथ साथ चौड़ी व चपटी जो पत्तियाँ हैं उनकी सहायता से वाष्पोत्सर्जन और प्रकाश संश्लेषण भी जो है वो अधिक होता है। अब बात करते हैं तीसरे टाइप की पर्वतीय क्षेत्र, जहाँ पर अत्यधिक ठंड होती है, हिमपात होता है और ढालदार चट्टानें भी होती हैं। यहाँ पर याक, पहाड़ी भालू, बकरी, चीड़ और देवदार, यहाँ पर चीड़ देवदार इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पर्वतीय क्षेत्रों में होते हैं। अब इनकी विशेषताओं की बात कर लेते हैं तो याक जो है उसकी जो त्वचा है वो मोटी तथा लंबे बालों से ढकी होती है, जो उसे अत्यधिक ठंड से भी बचाती है। पहाड़ी बकरी की बात करें तो उसके मजबूत खुर उसे जो ढालदार चट्टान है उस पर दौड़ने के लिए अनुकूल भी बनाते हैं। पहाड़ी जो वृक्ष हैं जैसे कि चीड़, देवदार आदि जो है वो शंक्वाकार भी होते हैं और इनकी शाखाएँ तिरछी एवं पत्तियाँ जो हैं वो सुई के समान होती हैं और इससे जो है वो वर्षा का जल और जो बर्फ़ है इन पर रुकती नहीं है। क्या नहीं रुकता है? जो वर्षा का जल और जो बर्फ़ है इन पर जो है वो नहीं रुक पाता है। क्यों? क्योंकि जो पत्तियाँ हैं वो सुई के समान होती हैं और आसानी से जो है वो फिसल कर गिर जाती हैं। तो थोड़ी सी विशेषताओं पर भी ध्यान अवश्य देते रहिएगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले पॉइंट की तरफ। अब बात करते हैं प्रवासी पक्षी के बारे में। तो देखिए, मौसम से अनुकूलन बनाए रखने के लिए जो पक्षी होते हैं वो हिमालय के जो बर्फीले क्षेत्र हैं या साइबेरिया है या ऑस्ट्रेलिया, यहाँ से हज़ारों किलोमीटर की यात्रा कर कर हमारे देश में आते हैं और इन्हीं को हम प्रवासी पक्षी कहते हैं। तो जगह अवश्य ध्यान रखिएगा, साइबेरिया, ऑस्ट्रेलिया और हिमालय के बर्फीले क्षेत्र। अब बात करते हैं दूषित जल में उपस्थित सूक्ष्म जो जीव हैं उनके कारण होने वाले रोग और एकत्रित जल में पनपने वाले मच्छर द्वारा फैलने वाले रोग। यहाँ से प्रश्न आपका UPTET में पूछा भी जा चुका है, तो ध्यान से थोड़ा सा इसको याद कीजिएगा। सबसे पहला है पेचिस, जो कि अमीबा के द्वारा होता है। पेचिस अमीबा के द्वारा होता है, अतिसार जीवाणु के द्वारा होता है, टाइफाइड जीवाणु के द्वारा होता है, पीलिया विषाणु के द्वारा होता है और हैजा जो है वो जीवाणु के द्वारा होता है। ये तो आपको पता ही है कि इन इन से आपका ये रोग होते हैं, परंतु ये सभी आपके रोग जो है वो दूषित जल से जो है वो होते हैं। तो दूषित जल के ध्यान रखिएगा, आपसे डायरेक्ट ये भी पूछा जा सकता है कि दूषित जल से होने वाले रोगों में इनमें से कौन सा नहीं आता है, तो ये ध्यान रखिएगा, पेचिस, अतिसार, टाइफाइड, पीलिया और हैजा। पेचिस, अतिसार, टाइफाइड, पीलिया और हैजा, इस टाइप से आप इससे कोई सेंटेंस भी जो है वो बना सकते हैं। पी ए टी या पी ए पी और उसके बाद टी एच, यानी कि पी ए पी पाप हो जाएगा और एच टी जो है वो या टी एच जो है वो पाप है। तो इस टाइप से कुछ थोड़ा सा आप जोड़ लीजिएगा कि पी ए पी पाप और एच से है और टी से तो, तो इस टाइप से थोड़ा सा जोड़ लीजिएगा ताकि अगर आप के प्रश्न में आए तो आप गलत ना करिए। अब बात करते हैं एकत्रित जल में पनपने वाले मच्छर द्वारा फैलने वाले रोग कौन से हैं। तो एकत्रित जल में मच्छर की जो प्रजातियां हैं जैसे कि एडीज, एनाफिलीज आदि जो हैं ये पनपते हैं, जो कि डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसे रोगों के वाहक होते हैं। तो ये एकत्रित जल को, को लेकर रोग हैं, ये दूषित जल को लेकर रोग हैं। दोनों में डिफरेंस याद अवश्य रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब अगले पॉइंट की तरफ। मिनी माता रोग, यहाँ से भी आपका UPTET में प्रश्न आ चुका है कि मिनी माता रोग जापान देश के कुमामोटो यानी कि कुओमितांग क्षेत्र की एक कंपनी है चिस्सो कॉरपोरेशन, उसने 1932 से 1968 के बीच पारे को अपशिष्ट के रूप में मिनीमाता खाड़ी में फेंक दिया था। फिर क्या हुआ, इस खाड़ी के जल का प्रदूषण स्तर बहुत अधिक हो गया। खाड़ी के जो मछलियां हैं उसमें ये पारा जहर के रूप में प्रवेश कर गया। अब इन मछलियों को खाने से लगभग 3000 लोग प्रभावित हुए, जिनमें हाथ, पैर, मुंह सुन्न होना, संवेदन में गड़बड़ी, हाथ पैर की गति में समन्वय का अभाव व फालिज जैसे लक्षण दिखाई दिए। अब बहुत से लोगों की इस बीमारी से मृत्यु भी हो गई थी और ये बीमारी पहली बार मिनी माता खाड़ी के आसपास रहने वाले जो लोग थे उनमें देखी गई थी और इसी कारण इसका नाम मिनी माता रोग भी पड़ा। तो यहाँ से काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है। थोड़ा सा लक्षणों को भी ध्यान रखिएगा, हो सकता हो आपसे पूछ लिया जाए, क्योंकि कभी-कभी प्रश्न घुमा कर भी पूछ ले जाते हैं कि ये जो लक्षण है वो किस रोग के हैं, वहाँ पर चिकनगुनिया दे दिया हो ऑप्शन में, मिनी माता दे दिया हो, तो इस टाइप से आपको पता होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं अब अगले पॉइंट की तरफ। अगला है कि भोपाल में स्थित अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी यूनियन कार्बाइड, कंपनी का क्या नाम था? यूनियन कार्बाइड। कारखाने में क्या हुआ, कीटनाशक रसायन के निर्माण के लिए मिक गैस का उत्पादन किया जाता था। अब 2 से 3 दिसंबर 1984 की शीत रात्रि में जहरीली मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का अचानक रिसाव हो गया। इसी कारण क्या हुआ, यानी कि जिसके कारण क्या हुआ, जो वायु प्रदूषण है उससे कुछ घंटों में ही हजारों व्यक्तियों की मृत्यु हो गई और भारी संख्या में जानवर भी मारे गए। और इसी घटना को हम कहते हैं भोपाल गैस त्रासदी। यहाँ से भी आपका UPTET में प्रश्न पूछा जा चुका है। आपसे ये गैस तो बार-बार घुमा घुमा कर पूछी जाती है। मिथाइल आइसोसाइनेट हुआ कब थी ये घटना? दिसंबर 1984 में। तो देख रहे हैं आप, एक एक चीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करते हुए चलिएगा। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। तो ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई क्या होती है? डेसिबल होती है। अगला है कि अस्सी डे-, 80 डेसिबल से अधिक तीव्रता की ध्वनि कानों पर विपरीत प्रभाव डालती है। तो डायरेक्ट डेसिबल स्तर भी आपसे पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा 80 डेसिबल से अधिक तीव्रता की ध्वनि कानों पर विपरीत प्रभाव डालती है। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आ रही हो तो लाइक भी वीडियो को अवश्य करते रहिएगा।
बात करते हैं चलिए अब आगे पेंट के बारे में बात करते हैं। तो पेंट की बात करें तो पेंट सामान्यतः वे पदार्थ होते हैं जिनमें दूसरे पदार्थों को रंगने की क्षमता होती है। आप जानते हैं पेंट बनाने के लिए कई रासायनिक पदार्थ जैसे कि लेड, सल्फर, नाइट्रोजन आदि का प्रयोग किया जाता है। बस आपके जो इम्पोर्टेंट याद रखने वाली चीज़ है वो ये जो है तीनों नाम है, लेड, सल्फर और नाइट्रोजन जो है इनका प्रयोग किया जाता है। लेड क्या है, एक जहरीली धातु है, अतः इस प्रकार के पेंट का उपयोग करने से स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव पड़ता है। तो ये जो पेंट है वो जल और मिट्टी में मिलाकर उसे भी प्रदूषित कर देते हैं। तो आजकल क्या है, खाद्य पदार्थों में भी रासायनिक रंगों का प्रयोग किया जाता है जो मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। तो आपको नाम क्या ध्यान रखने हैं, तीन, कौन-कौन से, लेड, सल्फर और नाइट्रोजन। अब बात करते हैं प्रशीतक, फ्रिज यानी कि जो रेफ्रिजरेटर है और एयर कंडीशनर जैसे जो शीत उपकरण हैं उनमें रासायनिक पदार्थ क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग ठंडा करने वाले पदार्थों के रूप में किया जाता है। यहाँ से भी आपका UPTET में प्रश्न आया था कि कौन सी गैस होती है, सीएफसी, ध्यान रखिएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये जो है वो प्रशीतक के रूप में कार्य करती है जो कि फ्रिज के रेफ्रिजरेटर में जो है वो भरी होती है। ये गैस जो है वो ओजोन परत को नुकसान भी पहुंचाती है। इससे सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें हैं वो वायुमंडल में प्रवेश कर जाती हैं और पराबैंगनी जो किरणें हैं उसका मानव और अन्य जीवधारियों पर भी गहरा प्रभाव पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये गैस का नाम। अब बात करते हैं आगे, अब बात करते हैं भूमि पर जो पड़ता दबाव है। तो ये जो है जो जनसंख्या है उसको लेकर यहाँ पर बात की गई और जनसंख्या ये करोड़ में जो है वो दे रखी है। और ये जो है पूरी आपकी जो जनसंख्या दे रखी है, जो रेड कलर वाली है वो उत्तर प्रदेश की है और जो ग्रीन कलर वाली है वो भारत की है। तो आपको सबसे जो लेटेस्ट है 2011 की वो पता होना चाहिए कि 121 करोड़ समथिंग जो है, वैसे आगे पीछे है, मतलब जो इसमें डाटा दिया गया वो आपको पता होना चाहिए कि भारत की जनसंख्या 121 करोड़ है और उत्तर प्रदेश की उसमें से 19.9 ये लिखा हुआ, थोड़ा सा जूम कर देते हैं, 19.96 करोड़ जो है वो है। तो 19 करोड़ उत्तर प्रदेश की और भारत की टोटल 121 करोड़। तो ये जो है वो पूरा चार्ट बना हुआ है। और उन्नीस सौ इक्यावन यानी कि जो पहली आपकी जो पंचवर्षीय योजना थी, कभी-कभी उसकी भी पूछ ली जाती है, तो तब उत्तर प्रदेश की 6.32 करोड़ थी और भारत की पूरे 36.11 करोड़ थी। तो छः छत्तीस ध्यान रखिए, छः का छः गुना छत्तीस होता है, छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, तो थोड़ा सा उससे जोड़कर जो है आप इसे याद रखिएगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या 19 करोड़ से अधिक थी, जो कि पूरे देश की जनसंख्या का 16.5 प्रतिशत थी। यहाँ से सीधे आपका प्रश्न पूछा जा सकता है कि पूरे भारत की जनसंख्या का जो यूपी की जनसंख्या है वो कितने परसेंट है, तो 16.5 परसेंट है। ये परसेंटेज अवश्य ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब आगे।
अब थोड़ा सा बात करते हैं पेट्रोलियम के बारे में। तो पेट्रोलियम तेल का उपयोग वाहनों और मशीनों में जो है वो किया जाता है। इसके दहन से उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और उसके साथ साथ सल्फर डाइऑक्साइड आदि जो गैस हैं उसके कारण वायु प्रदूषण होता है। तो ये भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो पेट्रोलियम का दहन होता है उसके दहन के परिणाम स्वरूप कौन-कौन सी जो गैसें होती हैं वो रिलीज होती हैं, निकलती हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, ये जो है वो तीनों होती हैं और तीनों ही वायु प्रदूषण के कारण में आती हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं। सबसे पहला है ई कोलाई। ई कोलाई एक अत्यंत सूक्ष्म जीवाणु है जिससे आंत शोध या पेचिस भी जो है वो होती है। तो आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है पेचिस या आंत शोध किससे होती है, तो ई कोलाई एक सूक्ष्म जीवाणु है, उससे जो है वो होती है। अगला है कि पानी में एक सीमा तथा उसकी सांख्य स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होती है, परंतु एक निश्चित सीमा से अधिक संख्या में इसकी उपस्थिति स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक होती है। अगला है वर्तमान में हमारी अनेक नदियाँ तथा अन्य जो जल स्रोत है उसमें रोगाणुओं की संख्या निर्धारित सीमा से कहीं अधिक पाई गई है, जिससे जन सामान्य के स्वास्थ्य का संकट उत्पन्न हो रहा है। और लास्ट पॉइंट है आपका कि मानव हस्तक्षेप के कारण जो गंगोत्री हिमखंड है वो प्रतिवर्ष 25 से 30 मीटर की गति से सिकुड़ रहा है और यदि यही स्थिति बनी रही तो कुछ वर्षों में जो हिम ग्लेशियर है वो पूरी तरीके से सूख जाएँगे और इसे गंगा सूखने की कगार पर आ जाएगी। चलिए बात करते हैं अब आगे। अब आगे लिखा है हरित गृह गैस यानी कि ग्रीन हाउस गैस। यहाँ से आपका प्रश्न बार-बार पूछा गया है गैसों से संबंधित। तो यहाँ पर लिखा है कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस तथा अन्य हानिकारक गैस मुक्त करते हैं तथा ये जो गैस है वो सूर्य से आने वाले जो विकिरण हैं उसको अवशोषित कर लेती हैं तथा उन्हें वापस नहीं जाने देती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जो पृथ्वी है उसका टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और इन गैसों के द्वारा पृथ्वी का जो ताप का बढ़ना है उसी को हम हरित गृह प्रभाव या ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं और इन गैसों को हरित गृह गैस यानी कि ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। तो ये ध्यान अवश्य रखिएगा। ट्रिक हम आपको ग्रीन हाउस गैसेस की बार बार बता चुके हैं, इसलिए हम यहाँ पर रिपीट नहीं कर रहे हैं। ईवीएस वाला वो वीडियो आपने नहीं देखा हो तो वो अवश्य देख लीजिएगा, जहाँ पर हमने दो वीडियो में सभी सेट जो है प्रीवियस ईयर के 2011 से 18 तक करा दिए हैं। तो वहाँ पर ट्रिक हमने आपको बताई थी, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैसेस। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला है मथुरा रिफाइनरी तेल शोधक कारखाने से उत्सर्जित सल्फर डाइऑक्साइड गैस के कारण जो ताजमहल है उस पर गंभीर खतरा मंडरा रहा है।
आगरा स्थित विभिन्न उद्योगों जैसे कि फाउंड्री और जनरेटर सेटों से निकलने वाले धुएँ में सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है, जिससे ताजमहल की सुंदरता को खतरा हो रहा है। सीधे सीधे आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि ताजमहल की जो सुंदरता है उस पर कौन सी जो गैस है वो दुष्प्रभाव डालती है, तो ये ध्यान रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड गैस हो जाएगी। और निकल कहाँ से रही है? मथुरा रिफाइनरी तेल शोधक कारखाने से। आगे कह रहा है कि ताजमहल को प्रदूषण से बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर दिशा निर्देश भी दिए हैं, जैसे कि ताजमहल के आसपास स्थित जो कारखाने हैं उनको शहर से दूर स्थापित किया जाए और इसके आसपास बहुमंजिला इमारतों के निर्माण पर भी रोक लगाई जाए। तो गैस का नाम ध्यान रखिएगा, सल्फर डाइऑक्साइड। अब बात करते हैं अन्य कुछ बिंदुओं की। तो सबसे पहला है पॉइंट कि विश्व जनसंख्या दिवस यानी कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को मनाया जाता है, ध्यान अवश्य रखिएगा। लास्ट में वीडियो के हम आपको जो एक चार्ट है वो पूरा प्रोवाइड करेंगे जिसमें सभी दिवस लिखे हुए हैं, वहाँ से प्रश्न आपका जरूर से जरूर पूछा जाता है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, कोई भी पार्ट मिस मत करिएगा। अगला पॉइंट है कि जनसंख्या की दृष्टि से संसार के आधे से अधिक लोग एशिया में रहते हैं। तो आधे से अधिक लोग एशिया में निवास करते हैं। ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या जितनी है उतनी भारत में प्रति वर्ष जो है वो बढ़ती है। तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत की जनसंख्या वृद्धि दर जो है वो कितनी ज़्यादा है और ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या कितनी कम है। अब बात करते हैं ऊर्जा के स्रोत के बारे में। तो ऊर्जा के स्रोत में आपके दो प्रकार होते हैं, एक होता है नवीकरणीय स्रोत और एक होता है अनवीकरणीय स्रोत। अब बात करते हैं नवीकरणीय स्रोत के बारे में। तो जिनसे पुनः नवीन होने की क्षमता हो, जैसे कि सूर्य है, पवन है, जल और जैव, जो कभी ना समाप्त होने वाले, सिंपल सी भाषा में आप इसे याद रख सकते हैं। अनवीकरणीय स्रोत में आते हैं जो कि एक सीमा के बाद जो है पुनः जीवित नहीं किया जा सकते हैं या समाप्त हो जाएंगे, जैसे कोयला, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, प्राकृतिक गैस। यहाँ से प्रश्न आपका किस प्रकार पूछा जा सकता है कि तीन आपके स्रोत ऐसे दे दिए जाएंगे जो नवीकरणीय में होते हैं और एक अनवीकरणीय में, और आपसे पूछा जाएगा इसमें से कौन सा अनवीकरणीय स्रोत में आता है, तो वहाँ पर पहचान अवश्य कर लीजिएगा। अगला पॉइंट देखते हैं कि ऊर्जा के वे स्रोत जिनकी आपूर्ति प्राकृतिक क्रियाकलापों द्वारा प्रकृति पर निरंतर बनी रहती है, जो समाप्त नहीं होती, उन्हें हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत कहते हैं, जो ऊपर हमने भी पढ़ा। और इसी प्रकार अनवीकरणीय को भी लिखा हुआ है, उदाहरण मेन है, उनको अवश्य ध्यान रखिएगा। कोयला, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, प्राकृतिक गैस, ये सभी अनवीकरणीय स्रोत में आते हैं। देखते हैं चलिए अब अगला पॉइंट। अगला पॉइंट है कि तमिलनाडु में कन्याकुमारी के निकट पवन ऊर्जा फार्म स्थित है। तमिलनाडु में कन्याकुमारी के निकट। गुजरात के ओखा नामक स्थान पर पवन चक्की जो है वो स्थापित की गई है। और मध्य प्रदेश के देवास में फलसोडी नामक स्थान पर पवन ऊर्जा संयंत्र भी जो है वो स्थापित किया गया है। तो तीनों जगह ध्यान रखिएगा।
चलिए बात करते हैं अब ज्वारीय ऊर्जा के बारे में। देखिए और भी ऊर्जा हैं जो आप समझ सकते हैं, जो थोड़ा सा समझने वाली चीज़ है, केवल और केवल मैंने यहाँ पर उन्हीं चीज़ों को लिया है। तो ज्वारीय ऊर्जा क्या होती है? समुद्र में जब ज्वार भाटा आता है तो उसकी लहरें ऊपर नीचे उठती हैं, तो लहरों के ऊपर उठने और नीचे गिरने के कारण जो गतिज ऊर्जा उत्पन्न होती है, यहाँ से ध्यान रखिएगा, गतिज ऊर्जा होती है ज्वार भाटा में। हो सकता हो आपसे स्थितिज ऊर्जा भी ऑप्शन में हो, गतिज ऊर्जा भी हो और अन्य ऊर्जा भी ऑप्शन में दे दिए हो, तो ध्यान रखिएगा गतिज ऊर्जा होती है। इसका उपयोग क्या है? टरबाइंस चलाकर विद्युत उत्पादन में किया जाता है। समुद्र की इस जो ऊर्जा है उसको सामुद्रिक ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं, टाइडल पावर इसी को कहते हैं। तो इसका उपयोग कहाँ होता है? टरबाइन चलाकर विद्युत उत्पादन में। तो ध्यान रखिएगा ज्वारीय ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा अवश्य ध्यान रखिएगा, जो कि मैंने आपको ज्वार भाटा में बताया। अब बात करते हैं कोयला के बारे में थोड़ा सा। तो कोयला का उपयोग ईंधन के रूप में खाना पकाने, ताप विद्युत गृह चलाने, ईटा भट्टी, इन सभी में होता है। तो ध्यान रखने वाली चीज़ क्या है कि कोयले के जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस अधिक मात्रा में निकलती है, जिससे प्रदूषण जो है वो होता है और साथ साथ ही वायुमंडल का टेम्परेचर भी बढ़ता है। पेट्रोल और डीजल की बात करें तो यहाँ पर कार, रेलगाड़ी इन सभी में यूज़ होता है, आप सभी जानते हैं। इसके जलने से भी कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है और कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड आदि गैसें निकलती हैं जो कि वायुमंडल को प्रदूषित करती हैं। तो यहाँ पर देखिए पेट्रोल और डीजल की बात की जा रही है तो कार्बन मोनोऑक्साइड को सबसे पहले रखा गया, बाकी कार्बन डाई भी है और सल्फर डाइऑक्साइड दोनों ही हैं, परंतु कोयला जब जल रहा है तो केवल और केवल कार्बन डाइऑक्साइड को ही बताया गया है। प्राकृतिक गैस की बात करें तो प्राकृतिक गैस कोयले तथा जल की अपेक्षा स्वच्छ ईंधन है। आपसे प्रश्न ये भी UPTET में पूछा जा चुका है कि इनमें से कौन सा सबसे स्वच्छ ईंधन का साधन है, तो वहाँ पर आपका प्राकृतिक गैस उत्तर सही था। तो ध्यान रखिएगा प्राकृतिक गैस आपका सबसे स्वच्छ ईंधन है। सामान्यतः बात करें तो एलपीजी जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, उसको रसोई गैस के नाम से जाना जाता है। इसमें मुख्यतः कौन-कौन सी होती हैं? ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन। ध्यान रखिएगा ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन जो है ये दोनों होती हैं प्राकृतिक गैस में, जिसे जो है वो उच्च दाब पर द्रवित करके सिलेंडर में भरा जाता है, जिससे इसका भंडारण और परिवहन सरल हो जाता है। आजकल शहरों और महानगरों में पेट्रोल और डीजल के स्थान पर वाहनों को चलाने के लिए सीएनजी जो है उसका भी इस्तेमाल होता है। तो सीएनजी की फुल फॉर्म भी ध्यान रखिएगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। एलपीजी की लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और सीएनजी की कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। और इसका यूज़ कहाँ हो रहा है? महा, महानगर या शहरों में पेट्रोल और डीजल के स्थान पर। और इससे जो है वो प्रदूषण भी जो है वो कम होता है, इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखिएगा। बाकी नीचे कोई ऐसी इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। लास्ट में हम देख लेते हैं कि विकास के नाम पर जिस तरह प्राकृतिक संसाधनों का दोहन हो रहा है, इससे देश में पर्यावरण प्रदूषण और पर्यावरण असंतुलन जैसी समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं। विकास आवश्यक है, परंतु ये विनाश का कारण ना बने। विकास के साथ साथ प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण भी आवश्यक है। इसके लिए ऐसी तकनीकी अपनाई जाए जो इको फ्रेंडली हो। यहाँ पर एक वर्ड अच्छा लिखा है, इको फ्रेंडली इको फ्रेंडली क्या है? जो कि आप कह सकते हैं पर्यावरण प्रदूषण जो है वो ना हो, इस चीज़ का भी ध्यान रखा जाए। और देखिए आगे दे भी रखी इको फ्रेंडली तकनीक। तो पर्यावरण की सुरक्षा को ध्यान में रखकर तैयार की गई तकनीक को हम कहते हैं इको फ्रेंडली। जैसे कारखानों की चिमनियों में धूम्र अवक्षेपक लगाना, जिसको नहीं पता है धूम्र अवक्षेपक क्या होता है, तो जो चिमनियाँ जहाँ से धुआँ निकलता है वहाँ पर लगा दिया जाता है, जिससे कि जो धुआँ निकलता है उससे कार्बन जो होता है वो छन जाता है। मतलब ये सारी चीज़ें प्रदूषण ना फैले या दुष्प्रभाव ना डाले उसी को लेकर होती हैं। इसी प्रकार ईंट भट्टे की जो चिमनियाँ हैं उसको ऊँचा करना, बैटरी चालित जो वाहन है उनका प्रयोग करना, ताकि क्योंकि आप देखते हैं बैटरी चालित में जो धुआँ होता है वो नहीं निकलता है। कारखाने कारखाने जो है उसके आसपास पौधरोपण करना, ये सभी जो है वो इको फ्रेंडली तकनीक में आते हैं। सौर ऊर्जा जो है वो इको फ्रेंडली तकनीक का सबसे उत्तम उदाहरण है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। सौर ऊर्जा जो है वो सबसे उत्तम उदाहरण है और इससे पर्यावरण को कोई नुकसान भी नहीं होता है और हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति भी हो जाती है। अगला पॉइंट है, सामान्य जो बिजली के बल्ब हैं उनके स्थान पर C F L, C F L की फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप। उसके साथ साथ एलईडी, एलईडी की फुल फॉर्म क्या है? Light emitting diode. Light emitting diode ये जो है वो एलईडी की फुल फॉर्म है। तो सीएफएल और एलईडी इनका उपयोग आप सामान्य जो बिजली के बल्ब हैं उनके स्थान पर कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे लाइट बहुत बचती है, ऊर्जा जो है उसकी जो खपत अनावश्यक रूप से होती है उसको जो है ये बचाने में सहायक होता है। तो इसका उपयोग करने से अपेक्षाकृत कह सकते हैं अधिक प्रयास प्रकाश भी मिलता है और ऊर्जा की भी बचत होती है। अब चलिए बात करते हैं थोड़ा सा आपदाओं के बारे में। आपदाओं की बात करते हैं तो 26 दिसंबर 2004 को समुद्री भूकंप से हिंद महासागर में उठी जो सुनामी लहरें थीं उनसे जो दक्षिण पूर्वी एशिया के देश हैं उसमें 2 लाख से अधिक लोग मारे गए थे, अरबों की संपत्ति भी नष्ट हो गई थी। तो समुद्र में जो भूकंप की बात की जा रही वो आया था 26 दिसंबर 2004 को, समुद्री भूकंप जो कि हिंद महासागर में था। अब आपदाओं के प्रकार की बात कर ले तो दो प्रकार होते हैं, प्राकृतिक आपदा और दूसरा मानवजनित आपदा। प्राकृतिक आपदाओं में भूकंप, ज्वालामुखी, भूस्खलन, बाढ़, सूखा, वनों में आग लगना, शीतलहर, समुद्री तूफान में समुद्री तूफान में चक्रवात, टॉर्नेडो, हरिकेन, टाइफून, ये सभी जो है वो आ जाएँगे। इसके अलावा ताप लहर, लू, सुनामी, आकाशीय बिजली का गिरना, बादल का फटना, और बादल के फटने को यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, उपल वृष्टि। थोड़ा सा ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, डायरेक्ट भी पूछी जा सकती हैं। उपल वृष्टि क्या है, तो ये इस बादल का फटना होता है। तो ये सभी किसमें आती हैं, प्राकृतिक आपदा में। मानव जनित की बात करें तो बमों का विस्फोट, नाभिकीय रिएक्टर संयंत्रों में रेडियो एक्टिव तत्वों का रिसाव, रासायनिक कारखानों से जो जहरीली गैस है उनका रिसाव, मानव जनित भूस्खलन, मिट्टी का कटाव, जनसंख्या विस्फोट, भीषण रेल और वायुयान जो दुर्घटनाएँ हैं, आग लगाना, महामारी, ये सभी जो है वो किसमें आती है, मानव जनित में। और महामारी को भी ध्यान रखिएगा, मानव जनित में ही आती है, क्योंकि कहीं ना कहीं जीवाणु विषाणु से फैल रही है, तो आप सोच सकते हैं कि क्या यह प्राकृतिक है, हो सकता है बाद में कन्फ्यूज़न हो जाए, तो ध्यान रखिएगा महामारी भी इसी में आती है।
अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। उदाहरण के लिए यहाँ पर एक और भूकंप की बात की गई जो कि गुजरात राज्य के भुज में आया था 26 जनवरी 2001 को। डेट अवश्य ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है भुज भूकंप के बारे में, तो 26 जनवरी 2001 तथा हाल ही में अप्रैल 2015 में भी नेपाल में आए भूकंप से अपार जन धन की हानि हुई थी। भूकंपों की उत्पत्ति जो है, जो पृथ्वी की प्लेट है उनके किसी भाग में असंतुलन उत्पन्न होने से होती है। अब यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि जो पृथ्वी की प्लेट है उनमें असंतुलन के कारण कई हो सकते हैं, जैसे कि ज्वालामुखी विस्फोट है, महाद्वीपीय और महासागरीय प्लेट के संचलन के कारण है, भ्रंशन एवं वलन है, मानव निर्मित जलाशय जो हैं उनके जलदाब द्वारा है, अणु बमों के विस्फोट द्वारा है, भूकंप जो है उनके तेज झटकों के कारण नदियों पर जो निर्मित बाँध है उनमें दरारें पड़ जाने से भी टूट जाते हैं, तो बांधों के टूटने से भी नदियों में भीषण बाढ़ आ जाती है। तो ये सभी जो है वो रीज़न लिखे हुए हैं। सबसे मेन आपको ध्यान क्या रखना है, गुजरात में जो भुज भूकंप आया था वो आया था 26 जनवरी 2001 को, और जो नेपाल में भूकंप की बात की जा रही वो अप्रैल 2015 में जो है वो आया था। चलिए बात करते हैं आगे। लास्ट में हम अभी आपसे एक प्रश्न भी पूछेंगे जो हम सभी वीडियो में हम आपसे पूछते हैं। अगला है भूकंप की तीव्रता का मापन की बात करें तो सिस्मोग्राफ द्वारा रिक्टर मापक के आधार पर होता है, और इस मापक की जो रचना है वो चार्ल्स एफ रिक्टर ने की थी। कब की थी? 1935 में। इन्हीं रिक्टर के नाम पर आप इसे याद रख सकते हैं, रिक्टर मापक। और कब की थी? 1935 में जो है वो की थी। रिक्टर मापक पर जो है अंकित अंक जो भूकंप की तीव्रता और परिमाप को इंगित करते हैं वो 0 से 9 के बीच होते हैं, और भूकंप से आने वाली वास्तविक जो क्षति है तब प्रारंभ होती है जब उसकी जो तीव्रता होती है वो रिक्टर मापक पर 5 या उससे अधिक जो है वो होती है। और जब आने वाले भूकंप की तीव्रता रिक्टर मापक पर 8 या उससे अधिक होती है तो इससे बहुत अधिक जो है वो विनाश होता है। तो ये एक लेवल भी जो है वो बताया गया है। और अन्य प्राकृतिक आपदाओं की तुलना में जो भूकंप है वो अधिक खतरनाक या हानिकारक होता है। तो डेट अवश्य ध्यान रखिएगा, ये 1935 वाली रिक्टर जो पैमाने की बात ऊपर की गई है। अब बात करते हैं कुछ और पॉइंट की। तो आल्प्स तथा हिमालय पर्वत पर ज्वालामुखी जो है वो नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्रस्ट यानी कि जो ऊपरी परत है उसकी मोटाई तथा सघनता अधिक होती है। अगला पॉइंट है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में माउंट हेट सेंट हेलेंस के 1980 में ज्वालामुखी का उद्गार अति विस्फोटक तथा प्रचंड था, और इससे निकलने वाला जो लावा था वो विखंडित पदार्थ जैसे कि गैस, धूल, राख तथा धुआँ इतना अधिक था कि वायुमंडल में 19 किलोमीटर की ऊंचाई तक बृहदाकार बादल का निर्माण जो है वो हो गया था। तो संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है माउंट सेंट हेलेंस के 1980 में ज्वालामुखी का ये उद्गार जो है वो हुआ था। और तीसरा हमारा है कि ज्वालामुखी उद्भेदन से कई पर्यावरणीय समस्याएँ भी होती हैं, जिसमें सुनामी की उत्पत्ति, मौसम, जलवायु परिवर्तन, पारिस्थितिक परिवर्तन, ये सभी हो जाएगा।
अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, सुनामी के बारे में। सुनामी जो है वो जापानी भाषा का शब्द है, आपको याद रखना है। सुनामी जो है वो एक जापानी भाषा का शब्द है और समुद्र में जो कह सकते हैं जल उठता है या लहरें उच्च ऊंची ऊंची उठती हैं, उन्हीं को हम सुनामी कहते हैं। और इनकी जो गति है वो 700 किलोमीटर प्रति घंटा से भी अधिक हो सकती है। इनकी ऊंचाई भी जो है वो कह सकते हैं अधिक होती है। तो आपको मेन मेन डाटा जो है वो याद रखना है। अब बात करते हैं अल्लाह का बांध के बारे में, ये क्या है? तो 16 जून सन 1819 में गुजरात राज्य के कच्छ में भयंकर भूकंप आया था। अब इस भूकंप के कारण क्या हुआ, अरब सागर में जोरदार सुनामी लहरें उत्पन्न हुई और इससे क्या हुआ कि उच्च सागरीय तरंगे के कारण जो गुजरात है उसका तटवर्ती भाग जलमग्न हो गया था। समुद्र से जो खड़े जहाज हैं और नाव की भारी क्षति भी हुई थी। तो इस भूकंप के कारण 24 किलोमीटर की लंबाई में स्थलीय भाग ऊपर उठ गया था और जल से घिरे लोग इसे, इसी ऊपर जो उठे स्थलीय भाग है उस पर अपनी प्राण रक्षा हेतु शरण प्राप्त करने लगे थे और इसी कारण इस स्थल को अल्लाह का बांध नाम दिया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से इसमें लिखा है कि किस प्रकार जो है इसका निर्माण हुआ है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। 1883 में क्राकाटोआ ज्वालामुखी जो है उद्भेदन के कारण उत्पन्न जो प्रचंड भूकंप है उसके द्वारा 120 फीट यानी कि 36.5 मीटर ऊंची सागरीय लहरें उत्पन्न हुई और ये लहरें इतनी प्रचंड थी कि इनके कारण जावा और सुमात्रा के तटवर्ती जो भाग हैं वो जलमग्न हो गए थे तथा छत्तीस हजार व्यक्ति जो है इसमें मारे गए थे। तो क्राकाटोआ ज्वालामुखी उद्भेदन के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। चक्रवात और तूफान के बारे में लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर नाम ध्यान रखने हैं कि समुद्री चक्रवात है उनको विश्व के विभिन्न देशों में विभिन्न नाम से जाना जाता है, जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका में हरिकेन के नाम से, चीन, जापान तथा फिलीपींस में टाइफून के नाम से, बांग्लादेश तथा भारत में चक्रवात के नाम से और ऑस्ट्रेलिया में जो है वो विली विली के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है सभी। चलिए बात करते हैं अब आगे। अब बात करते हैं उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि 12 अक्टूबर 2014 को आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों में चक्रवाती तूफान आया था। इसे ओमान देश ने हुदहुद का नाम दिया था। हुदहुद आपसे पूछ लिया जाए चक्रवात कब आया था, तो 2014 12 अक्टूबर में आया था। हुदहुद जो है वो इजराइल का राष्ट्रीय पक्षी भी है। देखिए एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आपको पता चल रही है कि हुदहुद जो है वो इजराइल का राष्ट्रीय पक्षी भी है और भारत में इसे कठफोड़वा के नाम से जाना जाता है। कठफोड़वा आपको CTET में मैंने बताया भी था, तो वही जो है आपका ये है। इस चक्रवाती तूफान के आने से पूर्व ही लोगों को सूचित कर दिया गया था तथा बचाव की तैयारी भी हो गई थी, इसलिए अधिक जान माल की हानि नहीं हुई थी। फिर भी तेज हवाओं तथा बारिश की चपेट में आने से 30 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। तो ये कब आया था? हुदहुद 12 अक्टूबर 2014 को।
चलिए बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला है एड्स के बारे में। तो एड्स के बारे में आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। ए से एक्वायर्ड, आई से इम्यूनो, डी से डिफिशियंसी, एस से सिंड्रोम। अर्जित किया हुआ इम्यूनो का होता है रोगों से लड़ने की क्षमता, डिफिशियंसी होता है कमी, सिंड्रोम होता है लक्षणों का समूह। और लोगों को एड्स से बचाव के प्रति जागरूक करने के लिए एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस भी मनाया जाता है। बात करते हैं चलिए आगे पॉइंट। अगला पॉइंट लिखा है भोपाल गैस त्रासदी के संबंध में, जो कि मैंने आपको ऊपर बताई थी कि भोपाल गैस त्रासदी के नाम से जाना जाता है। उसके अलावा सन 1986 में यूक्रेन के चेरनोबिल परमाणु ऊर्जा संस्थान में भीषण नाभिकीय दुर्घटना हुई थी। इसके बारे में जान लीजिए क्योंकि हम भोपाल गैस त्रासदी ऊपर बता चुके हैं। तो इससे निकले, यानी कि जो चेरनोबिल स्थित परमाणु ऊर्जा संस्थान में जो भीषण नाभिकीय दुर्घटना हुई थी, इससे निकले भारी मात्रा में रेडियो एक्टिव पदार्थ से लोगों की मृत्यु हो गई थी और इसे नाभिकीय दुर्घटना का प्रभाव रूस और उसके पड़ोसी, जो पड़ोसी देश हैं उन पर ही नहीं बल्कि दूर दूर तक, यानी कि भारत तक जो है वो फैला था। नागासाकी हिरोशिमा पर अणु बमों का गिरना, भोपाल गैस त्रासदी और तीसरे नंबर पर चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना, ये सभी जो है वो मानव जनित जो आपदाएँ हैं उसके रूप में आती हैं। और यही चेरनोबिल नाभिकीय दुर्घटना के बारे में यहाँ लिखा है, कब हुई थी? 1986 में, और इसमें भी अपार जनधन की हानि हुई थी। अब बात करते हैं इबोला के बारे में। इबोला एक वायरस है, क्या है इसके बारे में? तो इबोला विषाणु से संक्रमित जानवर जैसे कि बंदर, चमगादड़, सुअर इत्यादि जानवरों के या संक्रमित रोगी के पसीने, लार, संक्रमित खून या मल के सीधे संपर्क में आने से फैलता है। संक्रमित सुई से भी फैलता है, संक्रमित व्यक्ति के शव के संपर्क में से भी फैलता है। इसके अलावा इसके विषाणु का संक्रमण सांस के जरिए एयरबॉर्न नहीं फैलता है, बल्कि इसका संक्रमण रोगी से सीधे संपर्क में आने पर ही फैलता है। इबोला से बचाव के लक्षण यहाँ पर लिखे हुए हैं कि लक्षण दिखाई देने पर तुरंत डॉक्टर से जांच करा लें, आसपास साफ सफाई रखें, साबुन से हाथ धोएं, आसपास मच्छरों को ना पनपने दें, संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से बचें और इबोला बीमारी से मरने वाले व्यक्ति के कपड़े, चादर या उपयोग में लाई गई चीज़ों को भी ना छुएं और साफ सफाई बनाए रखें। अब बात करते हैं आपदा प्रबंधन के बारे में। तो भारत की संसद ने 2005 में आपदा प्रबंधन विधेयक यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट बिल जो है वो पारित किया था 2005 में। इस अधिनियम द्वारा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी कि national disaster management authority NDMA जो है इसका गठन किया गया था। ध्यान रखिएगा 2005 में आया था। अब आपदा प्रबंधन की संस्था का संरचना की बात करें तो केंद्र सरकार की बात करें तो उसमें राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है, अध्यक्ष प्रधानमंत्री है। राज्य सरकार की बात करें तो राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है, अध्यक्ष इसका मुख्यमंत्री है। जिला प्रशासन की बात करें तो जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसका अध्यक्ष जो है वो जिला अधिकारी होता है।
इसके साथ साथ राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि national disaster response force NDRF, काफ़ी बार आपने सुना होगा एनडीआरएफ, इसका प्रमुख कार्य आपदाओं के समय राहत और बचाव कार्य में सक्रिय भूमिका निभाना होता है और इस बल के जवान विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक और मानवजनित आपदाओं से भी निपटने के लिए पूरी तरीके से रेडी रहते हैं। अब बात करते हैं पर्यावरणविद के बारे में। कुछ यहाँ पर नाम हम बताएँगे, उनसे प्रश्न आपके बार बार पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। सबसे पहला है सुंदर लाल बहुगुणा। ये एक ख्याति प्राप्त पर्यावरणविद हैं। इन्होंने वृक्षों को काटने से बचाने के लिए चिपको आंदोलन की शुरुआत की थी तथा इसका प्रभावशाली नेतृत्व भी किया था। इन्होंने टिहरी बाँध के खिलाफ भी आंदोलन चलाया था। देखिए, काफ़ी लोगों को पता भी नहीं होगा, टिहरी बाँध के खिलाफ भी आंदोलन इन्होंने चलाया था और इनका प्रमुख कथन था, बाँध नहीं चाहिए, बाँध पहाड़ का विनाश करते हैं, यानी कि बाँध पहाड़ का विनाश है। पर्यावरण क्षेत्र में इनके उल्लेखनीय योगदान के लिए इन्हें पद्मश्री, पद्म विभूषण, जमनालाल बजाज और राइट लिवलीहुड जैसे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बार बार आपसे यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरे नाम की बात करते हैं चंडी प्रसाद भट्ट। चंडी प्रसाद भट्ट जो है वो गांधीवादी पर्यावरणविद थे। इन्होंने सुंदरलाल बहुगुणा के साथ मिलकर वृक्षों वनों की रक्षा के लिए चिपको आंदोलन में सक्रिय सहभागिता की थी। प्रकृति के संरक्षण में अविस्मरणीय योगदान के लिए इन्हें भी पद्मश्री, पद्म भूषण, रैमन मैग्सेसे तथा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिसमें रैमन मैग्सेसे बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, चंडी प्रसाद भट्ट को जो है ये मिला था। अगले की बात करें, अगला है सुगाता कुमारी। दक्षिण भारतीय पर्यावरणविद सुगाता कुमारी शांत घाटी संरक्षण के लिए मुख्य रूप से जानी जाती हैं। शांत घाटी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है, जैसे कि आप जानते हैं, इससे पहले वाले पार्ट में बताया था। और ये प्रकृति संरक्षण समिति की संस्थापक सदस्य भी जो हैं वो थी। इन्हें भारत सरकार द्वारा पहला इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार तथा पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। तो सुगाता कुमारी के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, शांत घाटी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है और इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार भी इन्हीं को मिला था, तो ध्यान अवश्य रखिएगा। अगला बात करते हैं बाबा आमटे। बाबा आमटे की बात करें तो बाबा आमटे का पूरा नाम मुरलीधर देवीदास आमटे था। पारिस्थितिक संतुलन, वन्य जीव संरक्षण और नर्मदा बचाओ आंदोलन में इनकी प्रमुख भूमिका रही थी। पर्यावरण संरक्षण में इनके योगदान के लिए इन्हें 1971 में पद्मश्री, 1985 में रैमन मैग्सेसे और 1986 में पद्म विभूषण तथा 1999 में गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ध्यान रखिएगा, इनमें आपका नर्मदा बचाओ आंदोलन भी आ रहा है और पुरस्कार इनको रैमन मैग्सेसे जैसे सभी इंपॉर्टेंट अवार्ड जो है वो मिले हैं।
अगले और लास्ट हमारे पर्यावरणविद हैं सुनीता नारायण। सुनीता नारायण की बात करें तो भारत की प्रसिद्ध पर्यावरणविद हैं। इन्होंने औद्योगिक विकास का पर्यावरण पर पड़ने वाला प्रभाव पर शोध कार्य भी किया है और ये हरित और सतत विकास के समर्थक भी हैं और 1982 से ये दिल्ली स्थित विज्ञान और पर्यावरण केंद्र से भी जुड़ी रही हैं और 2005 में भारत सरकार ने इन्हें पद्मश्री और राज्य लक्ष्मी पुरस्कार से भी अलंकृत किया था। चलिए बढ़ते हैं अगले और लास्ट हमारा पेज है पर्यावरण कैलेंडर। यहाँ से प्रश्न आपका एक हंड्रेड टेन टेन परसेंट आएगा, तो याद सभी को अवश्य कर लीजिएगा। और इसके अलावा वीडियो को अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मोटिवेशन हमें बहुत मिलता है, तो आपका एक लाइक तो जो है वो बनता ही है। इसके साथ साथ नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि ऐसे आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए देखते हैं दिवस के बारे में। सबसे पहला है 20 मार्च। 20 मार्च को क्या मनाया जाता है? विश्व घरेलू गौरैया दिवस। क्यों मनाया जाता है उसके बारे में बात करें तो ये दिवस गौरैया के संरक्षण हेतु लोगों को संरक्षण या लोगों को जागरूक करने के लिए जो है वो उद्देश्य से मनाया जाता है। अगला है 22 मार्च जो होता है विश्व जल दिवस। जल संरक्षण, संचयन और पानी की बर्बादी को रोकने के उद्देश्य से ये दिवस जो है वो मनाया जाता है। अगला है 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस। पर्यावरणीय समस्याओं के प्रति जग जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से ये दिवस मनाया जाता है। अगला देखते हैं 5 जून विश्व पर्यावरण दिवस। पर्यावरण संतुलन बनाए रखने में लोगों की भूमिका पर जन जागरूकता लाने के उद्देश्य से ये दिवस मनाया जाता है। और मैंने जैसा कि कहा था कि वीडियो के अंत में हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे और जैसा कि सभी वीडियो में हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं तो इस वीडियो का आपके लिए यही प्रश्न है। आपको ये बताना है कि 5 जून को जो विश्व पर्यावरण दिवस है ये हम कब से मनाते हैं। एक सम्मेलन हुआ था, उस सम्मेलन का नाम अगर पता है आपको नाम भी बताना है और सन भी आपको बताना है कि किस ईयर से विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। सभी लोग कमेंट सेक्शन में टाइप करके अवश्य बताएं, वीडियो का जो मेन कमेंट है वहां पर। तो देखते हैं कितने लोग इसका उत्तर सही बताते हैं। अगला है 11 जुलाई। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। जो जनसंख्या वृद्धि है उसको कह सकते हैं जागरूकता की, उसको रोकने के संबंध में, जागरूकता फैलाने के संबंध में। अगला है अट्ठारह सॉरी सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस की बात करें तो ओजोन परत को नुकसान पहुंचने वाले जो तत्व हैं और इनसे होने वाले जो हानियां हैं उनके प्रति लोगों को सचेत करने के उद्देश्य से ओजोन दिवस मनाया जाता है। एक से सात अक्टूबर की बात करें तो वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। इस सप्ताह जो है उसमें वन्य जीवों के संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक भी और प्रेरित भी किया जाता है।
और अगला और लास्ट पॉइंट है इस वीडियो का, तेरह अक्टूबर तेरह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक आपदा निवारण दिवस मनाया जाता है और इस दिवस पर प्राकृतिक आपदाओं जैसे कि बाढ़, तूफान, सूखा और बादल फटना आदि पर जागरूकता उत्पन्न करना, आपदा प्रबंधन के उपायों पर चर्चा करना, ये सभी जो है वो आता है। तो इन सभी दिवस को अभी याद याद जरूर कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। मैंने इसको थोड़ा सा जूम आउट कर दिया, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट जो है वो ले सकते हैं या आप हाफ हाफ करके भी जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इन दिवस को अवश्य याद कर लीजिएगा। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो जो है वो समाप्त होता है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसके अलावा कोई प्रश्न हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर आप पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.